हेलो दोस्तो नमस्कार मैं राकिश मंगल साइकलोजी बाला उमेश सर यूटूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार देख स्वागत करता हूँ हार देख अवनन्न करता हूँ सभी साथियों को जै स्री कृष्णा रादे रादे सभी साथि एक बार लाइब जुड़ जाएं और क्लास को ज्यादा से ज्यादा विद्यारतियों के लिए सेयर कर देखो हमारी करंट अफेयर से सम्मंदित आपको रोजाना क्लास दी जा रही है आप सभी इस क्लास को रोजा करवाई जा रहा हैं, आप इनका फायदा ले सकें, ठीक है, सबी session को share करदें, ओके, हम start करते हैं, आज की current of years से, प्रिशनों पर चर्चा करते हैं, क्लास को एक बार जादा से जादा विद्यारतियों के लिए सबी share करदें, तो देखो पहला प्रश्ण है ठीक है करन्ट अफियर्स पर हम डिस्कर्श करते हैं अगस्त महा की तो देखो पहला प्रश्ण है कि राजिस्थान में राजिस्थान में हस्त सिल्फ और हत करगा जो निदेशाल है इसके गठन को मंजूरी मिल चुकी है यानि राजिस्थान में हस्त सिल्फ ठीक है हास से निर्मित बस्तों के लिए ठीक है हत करगा निदेशाल के रूप में गठन को मंजूरी मिली है हाल ही में जोदपुर जिले क यानि हत्सिल्प और हत्करगा निदेसाले की स्थापना की जाएए कहाँ पर जोद पुर्जले के अंतरगत ठीक है और ये मंजूरी दी है उद्योग और वारिज विवाग के द्वारा ठीक है यानि हमारे यहाँ पर जो जो हमारे राजिस्तान के अंतरगत जो भी चीजें हैं बंती हैं, हास्से निर्मिद है ठीक है, उनके क्या है प्रचार पसार के लिए उनको बढ़ाबा देने के लिए ठीक है, ये हतकरगा निदेसालय है इसके गड़न को मंजूरी दी गई है जोतपुर्जिले के अंतरगाज और ये मंजूरी उद्योग और रुमारिज व्वाग के द्वारा दे गई है के लिए इसका उदेश क्या है इसका उदेश है हमारी राजिस्थान में विलुप तो हो रही हस्त कलाओं को पुनर जीवित करना यानि हमारी राजिस्थान के अंतरका जो जो हासेरे में चीज़ें वो उनको लोग भूल चुक दो हजार बाइस को आई उसके क्रियान वेन हितू भी ठीक है इस निदेशालक के गठन को मंजूरी दी गई है हाल ही में जोद्पुर जिले के अंतरगत किलियर हो गया अगले प्रिश्ट की दरब चलते हैं अगला देखो अब देखो उधेपुर वर्ड फेस्टिवल इसका आ दो हजार चोबिस को ठीक है उधेपुर वर्ड फेस्टिवल जिसका कौन सा संसकरण है यानि उधेपुर वर्ड फेस्टिवल का संसकरण है दसवा ओके और इसका आयुजन ग्यारे से चोदे जरवरी दो हजार चोबिस को उधेपुर के अंतरगत उधेपुर वर्ड अगला देखो ये देखो चंद्रमा के दक्षडी दुरुप पर उतरने वाला भारत विश्व का कौन सा देश बन गया है? तो चंद्रमा के दक्षडी दुरुप पर उतरने वाला भारत विश्व का कौन सा देश बना है? तो भारत बना है विश्व का कौन सा देश बना है? यानी देखो भारत का जो चंद्रियान्त्री मिशन है ठीक है चंद्रियान्त्री मिशन इसने चंद्रमा के डक्षडी दुरुपर तेईस अगस्त दो हजार तेईस को सबलता पूरवक लेंडिंग की है ठीक है और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोजी जी ब्रिक्स सिकर सम्मेलन की ब्रिक्स सिकर सम्मेलन में गये थे जो हांस वर्ग दक्षड अफरिका में और वहां से उने पूरे देश को सुब कामनाय दी यानि जो इसरों के बेग्जानिक हैं जिरों ने इसका निर्माण किया मिसन चंदरियांत्री ठीक है उनको बदाईयां दी पूरे देश को सुब कामनाय दी ठीक है प्रदान मंत्री नरे निर्मोदी जी ने तो चंदरमा के दक्चरी दुरपर उतने वाला भारत विष्ट का प असे एक्जाम में जरूर प्रश्ण बनेगा मिसन चंदरियांत्री इसका निर्माता कौन है यानि इसको बनाया है इसरों के व्यद्रियांत्र को इसरों की इस्ताप ना की गई थी ओके अब देखो इसको लौंच कब किया गया था मिसन चंद्रियांत्री को 14 जुलाई 2023 को इसे लॉंच किया गया कहां से 37 दवन अंत्रिक्ष केंद्र है स्री हरी कोटा में और ये कहां पर है आंधर प्रदेश के अंतरगत है तो ये मिसन चंद्रियांत्री को 14 जुलाई 2023 को सतीज दवन अंधरिक्षकेंडर स्री हरिकोटा अंधर प्रदेश से इसे लॉंच किया गया है अब देखो इसमें उपकरण कौन से हैं एक तो है लेंडर और एक है रोवर यानि लेंडर का नाम है बिक्रम और रोवर का नाम है प्रग्यान इनको याद रखें लेंडर बिक्रम है और रोवर का नाम है प्रग्यान और लॉंच वेहिकल कौन सा है तो लॉंच वेहिकल है जी एस एलवी मार्क थ्री ठीक है इंपोर्टेंट प्रशन रहेगा आगे आने वाली सभी बरती परिछाओं के लिए मिसन चंद्रियान थ्री ठीक है का जो दक्षरी दुर्प है उस पर सफर लेंडिंग कराना ठीक है ये था और मैं जो देश है वो है कि चंद्रमा पर भूकम्ब के बारे में सतय पर गर्मी का अध्यन पानी की खोज खनिज की जानकारी और मिट्टी का अध्यन करना यानि वहाँ पर मानव जीवन संभव हो सकता है नहीं इसके लिए ये क्या है ये मिसन किया गया है यानि चंद्रमा पर भूकम्ब किस प्रकार से भूकम्ब आते हैं वहाँ ठीक है उस पर गर्मी कितनी पड़ती है मानव जीवन संभव है या नहीं वहाँ पर पानी है या न प्रेंड रहेगा ओके आगे चलते हैं आगे देखो राम हर्स सींग ये राम हर्स सींग कौन थे तो सरवपली रादा कृष्णन आयुरुवेद विश्विद्याले है कहां पर जोदपुर के अंतरगत ठीक है उसके प्रतम कुलपती थे कौन राम हर्स सींग यानि सरवपली र ठीक है इस प्रिश्ण को आप याद रखें राम हर्स सींग और सरवपली रादा कृष्णन आयुरुवेद विश्विद्याले जोदपुर के अंतरगत देश का पहला पंच कर्म चिकिस्टा केंदर भी इस्ताबित किया गया है इस प्रिश्ण को भी याद रखें वेहद इ प्रिथम कुलपती थे राम हर्स सींग जिनका हाल ही में निदन हो गया है ओके अब देखो ये हैं रतना राम लहरा रतना राम लहरा ये कौन है तो ये आफरी आफरी है जोदपुर के अंतरगत यानि एरिड फोरेस रिसर्च इंशिट्यूट ठीक है आफरी इसके अधिकार हैं रतना राम लहरा और इन्हें लाइफ टाइम मेरिटोरियस अवार दिया गया है लाइफ टाइम मेरिटोरियस अवार दिया गया है क्यों बनो के विकास में योगदान के लिए ठीक है लाइफ टाइम मेरिटोरियस अवार से सब मानित किया गया है रतना राम लहरा को ये आफरी जोद्पुर के क्या है वन में बन अधकारी हैं और बनों के विकास के लिए इन्हें लाइफ टाइम मेरिटोरियस अवार दिया गया है अब ये अवार किस के द्वारा दिया गया है तो भारतिये वानिकी और सिख्षा परशद है धैरादून के अंतरगत तो उसके अवार दिया गया है जोद ये अपने हैं आफरी जोद्पुर के अधकारी है रतना राम लोहरा ठीक है इन्हें लाइफ टाइम मेरिटोरियस अवार से सम्मानित किया गया है ठीक है बारतिये बानिकी और सिख्षा परशद देहरादून के द्वारा अब देखो अगला स्व भी वार आया है यानि इन दोर दस लाग से अधिक जो आवादी वाले सेहरों में ठीक है फर्स नम्मर पे आया है इन दोर मत्य प्रदेश का ठीक है स्वक्च वायू सर्वेक्चर रैंकिंग 2023 जारी की गई जिनमें स्वक्चता की मामले में सबसे नमबर बन पे आया है इन द आता है ओर ताज्व की बाद देखो सेकwork नममर पे आया है आगा जहां बहुत ज़यादा गन्दगी रहती ती अब वो आगारा इसमें दूसरे नमर पर आया है ओकी और तीसरे नमर पे आया है ढाने महरास्ट का ठीक है यह आपको याद रखना है अब ये स्वक्च वायू स दस लाइक सिएदिक आवादवाले सहरों में इंदौर जिला मद्वर्देश के अंदरगत। पर आया है आगरा उत्तर प्रदेश के अंदरगत। पहली वर्चुल हाई कोड की बैंच खोलने की गोशना की गई है। यानि वर्चुल हाई कोट का मतलब है वहाँ पर आपको जाने की आविशक्ता नहीं होगी आपके नेट के इंटरनेट के माधियम से ही वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माधियम से ही आपका जो केश है उसकी सुनवाई चलेगी ऐसा आप पहली वर्चुल हाई कोट की बैंच गई है वो हमारे बीका नेर चिले के अंतरगत की गई है और ये गोशना केंद्रिय कानून मंत्री हैं अर्जुन राम मेगवाल ठीक है अर्जुन राम मेगवाल के द्वारा की गई है केंद्रिय कानून मंत्री हैं अर्जुन राम मेगवाल इनके द्वारा ये गोशना की गई है और कोटा और उदैपुर में भी इसकी मांग चल रही है तो आपको याद रखना है पहली वर्चुल हाई कोड की जो बेंच खोलने की कोशना की गई है वो बीका नेड़ जिले के अंतरगत की गई है अरजुन राम मेगवाल के द्वारा जो की क्या है किंद्रिय कानून मंत् ठीक है ओके अगला प्रिशन और देखते हैं लास्ट प्रिशन है उदैपुर ये उदैपुर जो है इस उदैपुर जिले को रास्तिये छे उनमूलन कारिकरम के तहट और केंद्रिये छे अनूभाग नई दिल्ली की ओर से कांस पदक दिया गया है यानि जो टीवी रोग है टीवी रोग के मामलों में क्या है यहां कमी आई है इसके लिए इसको ये अवार दिया गया है उदैपुर जिले को पूरे देश के अंतरगत उदैपुर जिले को रास्तिये छे उनमूनन कारिकरम के तहट केंद्रिये छे अनूभाग नई दिल्ली की ओर से कांस पदक मिला ह क्यों मिला है वर्ष 2015 की तुल्ला में और 2022 में यहां पर छे रोग की दर में 20% से 40% कमी दर्ज की गई है इस कारण उदैपुर जिले को यह कांस पदक दिया गया है और पूरे देश में इसको तीसरा इस्थान इसमें मिला है हमारे राजिस्तान का जो लक्ष है 2025 तक इसको क्या है टीवी मुक्त करना है ठीक है टीवी से मुक्त करना है 2025 ठीक है तो यह प्रशन थे हमारे आज की Current Affairs के प्रशन ठीक है सभी को क्लास कैसी लगी ठीक है बताएं कमेंट करके और सभी इस क्लास को रोजाना देखें आपको स ठीक है ठीक